Bio academy presents kingdom Protista part five. Hello दोस्तों, मेरा नाम रामानंद कुमार, मैं आपके लिए क्लास लाया हूँ kingdom Protista. नीट के अकॉर्डिंग भी ये बहुत अच्छा है और जितना भी ट्वेल्थ एग्ज़ाम है उसके आधार पर NCERT बेस्ड। आप समझिएगा कि बहुत लंबा खिंचा रहा है प्रोटोजोआ या प्रोटिस्टा, ऐसा नहीं है, ये लंबा चैप्टर ही है। तो चलिए शुरू करते हैं kingdom Protista. उससे पहले देखने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अगर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। चलिए शुरू करते हैं kingdom Protista. हमने इससे पहले kingdom Protista में कुछ कुछ पढ़ चुके हैं, जिसके algal protista, euglenoids, slime balls का इतना चुक हो चुका है और हम आज पढ़ेंगे प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ को एनिमल प्रोटिस्टा कहते हैं। तो चलिए, all protozoans are heterotrophs, जितने भी protozoans होते हैं हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, एंड लाइव एज प्रीडेटर और पैरासाइट, मतलब कि ये प्रीडेटर के रूप में होते हैं। प्रीडेटर का मतलब होता है किसी को मारकर खाने वाले, पैरासाइट किसी के अंदर छुप के रहने वाले parasite. They are believe in to primitive relative of animals. हाँ, सभी आदमी समझते यही है कि ये प्रिमिटिव रिलेटिव है किसका, एनिमल्स का। There are four major groups of protozoans, इसके चार ग्रुप होते हैं। पहला है AMOEBOID protozoans, दूसरा है flagellate protozoans, ciliated protozoans and sporozoans. Amoeboid protozoans जो होते हैं, ये वर्षक देखिएगा, they prey putting outside pseudopodia, मतलब कि फॉल्स फीट से, जैसे कि अमीबा। अमीबा क्या करते हैं, अमीबा का कोई शेप एंड साइज नहीं होता है, और जब शेप साइज नहीं होता है तो एक ही सेल का होता है, तो किसी को पकड़ने मतलब वो प्रीडेटर का काम कैसे करेगा, तो स्यूडोपोडिया वो अपने आप को निर्माण करता है। मैं पिछले क्लास में आपको अमीबा के बारे में बता चुका हूँ, आप मेरा क्लास आप देख सकते हैं अमीबा के बारे में। Marine form have silica cells on their surface, जो मरीन में पाया जाएगा उसमें सिलिका का उसके शरीर के ऊपर में, किसके शरीर के ऊपर में सिलिका का एक सेल रहेगा, मतलब कि वह मजबूत बनाएगा उसको। Some of them as such as Entamoeba histolytica, इसका पूरा नाम है, आर पैरासाइट। कुछ ऐसे भी है जो पैरासाइट के रूप में रहते हैं। Flagellate protozoans, the members of this group are either free living और पैरासाइट, मतलब कि फ्री लिविंग के रूप में भी रहेंगे और पैरासाइट के रूप में भी रहेंगे। दे हैव फ्लैजिला, इसके फ्लैजिला रहेंगे, इसी कारण इसका नाम क्या है, FLAGELLATED protozoans.
The parasitic form cause diseases such as sleeping sickness, example trypanosoma. ये जो ट्रिपनोसोमा स्लीपिंग सिकनेस ये खासकर दक्षिण अफ्रीका में खासकर पाया जाता है। CILLIATED protozoan, these are aquatic, मतलब कि पानी में रहने वाले, actively moving organism because the of the presence of thousand of cilia. अब देखिए फ्लैजिला में फ्लैज देखिए सिलिया और फ्लैजिला दोनों मूवमेंट के लिए ही उत्तरदायी होते हैं, मतलब रिस्पॉन्सिबल होते हैं। लेकिन आप देखिए फ्लैजिला में कहीं भी आपको नहीं लिखा गया होगा कि वेरी मूवेबल, एक्टिवली मूवेबल, और फ्लैजिला भी मूवमेंट में काम करता है, सिलिया भी, लेकिन सिलिया जो मूवमेंट के लिए बहुत अच्छी माना जाता है। दे हैव कैविटी, कैविटी मतलब गलेट किसी को निगलने के लिए, that opens to the outside of the cell surface. The coordinate movement of rows of the cilia causes the water laden with food to be stirred into the gullet, example paramecium. तो इसका मैं ये जो इसमें लिखा गया है बात कि वो अपने फूड को कैसे कैप्चरिंग करता है, मैं आपको इसी क्लास में आगे फिगर के साथ आपको बताऊंगा। SPOROZOANS, SPOROZOANS होता है क्या है? This include diverse organism that have an infection spore like stage in their life cycle. अब SPOROZOANS जो है ये भी बीमारी फैलाने में मदद करते हैं, लेकिन इसका प्योर शेप नहीं है, इसका एक, एक शेप होता है स्पोर लाइक स्टेज, इसके लाइफ साइकिल में इंक्लूड होता है। The most notorious is Plasmodium, Plasmodium vivax, जो हमें मलेरिया देता है। Malaria parasite which cause malaria, a disease which has stronger effect on human population. देखिएगा कि बहुत से आदमी आपको बताएगा कि मलेरिया मच्छर के द्वारा फैलता है, बात तो सही है, मच्छर के द्वारा ही फैलता है, लेकिन अगर कहीं पूछ दिया जाए कि मलेरिया किसके द्वारा होता है तो SPOROZOANS मतलब प्लाज्मोडियम। और एक बात ये भी होता है कि प्लाज मलेरिया कैसा बीमारी होता है, एनिमल के द्वारा होता है या प्रोटोजोआ या प्रोटिस्टा। तो आपको तो प्रोटोजोआ तो उसमें नहीं, प्रोटिस्टा आएगा। तो किंगडम, किंगडम किसके, kingdom Protista के द्वारा ये होता है। तो चलिए देखते हैं आगे।
अब शुरू कर रहे हैं इसका फोटो मतलब पिक्चर के साथ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जो NCERT में तो दिया हुआ है, लेकिन इसका एक्स्ट्रा पॉइंट आप देखिएगा तो आपको याद करने में बहुत मदद मिलेगा। पीछे जो अभी इस क्लास में पता है वो श्योरली NCERT है, NCERT का कट है। तो चलिए देखते हैं। अमीबॉइड जो होता है live in fresh water, sea water and moist soil, soil भी में पाया जाएगा। Locomotory and prey capturing structure pseudopodia में है, बस सही है। Marine form silica shell in the surface. Entamoeba histolytica का पारासाइट है ये, कॉज बाय डिसेंट्री। कि क्या करता है डिसेंट्री, एंटमीबा हिस्टोलाइटिका क्या करता है, डिसेंट्री करता है। आप गुपचुप गुपचुप आप लोग खाते होइएगा तो वहाँ पर ये आपको खास के मिलेगा एंटमीबा हिस्टोलाइटिका। देखिए कितना आदमी जब फुचका, गुपचुप, पानी का बतासा जो भी कहना आप कह दीजिए, उसमें ये बैक्टीरिया सॉरी ये protozoans खास के पाया जाएगा, क्योंकि ये गंदा पानी में ही रहता है। देख लीजिए कुछ फोटो के साथ आपको दिया गया है। देखिए Trichomonas vaginalis, Trypanosoma, Leishmania donovani and intestinal. ये इसका शेप है, है सेल लेकिन इसका शेप है, ये एमीबॉइड है। यह है flagellate protozoans, free living parasite, bear flagella. Flagellate है तो फ्लैजिला रखेगा। The parasitic forms cause disease such as sleeping sickness, typano trypanosoma. इसका एक स्ट्रक्चर है, ये जनरल स्ट्रक्चर है। आप देखिएगा कि इसका कुछ लोकोमोटरी फ्लैजिलम, रुडिमेंट्री फ्लैजिला, कि जैसे कि आप कोई भी फ्लैजिला जो जुड़ा हुआ होता है ना, आपको इग्लोनाइड में बताए थे, दो बेस इसमें, दो बेस से चालू होगा, एक बेस हो गया, दो बेस, आज को बाहर निकलना है ऐसे, ठीक है। अगर नहीं समझे तो फिर से देखते हैं एक बार कि इसको मान लीजिए किसी का इग्लोनाइड है ये, हाँ, ऐसे चालू होगा, ऐसे यहाँ पर बेस बनेगा और ऐसे निकलेगा। तो ये जो हुआ लोकोमेट्री फ्लैजिला हो गया, और ये जो हो गया रेडोमेंट्री फ्लैजिला हो गया, ये, ये हो गया रेडोमेंट्री हो गया locomotory. Photo receptor pigment shield, stigma जिसको कहते हैं, फ्लैजिला पॉकेट है, पॉकेट मतलब उसमें फ्लैजिला भी रख सकता है मोड़ कर। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया किसके लिए? माइटोकॉन्ड्रिया होता है एनर्जी के लिए। यही सब न्यूक्लियस है, गोल्जी अपरेटस है, क्योंकि यूकैरियोटिक होता है ये।
ये है CILLIATED protozoans. CILLIATED प्रोटोजोन का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल होता है पैरामीशियम। इसको चप्पल के आकार का होता है, ठीक है, तो स्लीपर होता है ना, वही चप्पल क्या कहते हैं, स्लीपर ही कहते हैं ना, तो वही हो गया। Aquatic actively moving, thousand of cilia present, thousand देखिए थाउजेंड ऑफ सिलिया प्रेजेंट है छोटा छोटा। जैसे कि एक बड़ी है, उसके चारों बगल सिलिया छोटा छोटा आपको प्रेजेंट रहता है इसमें। Have a cavity gullet which open in opens on the outside, ये आउटसाइड की तरफ खुलता है। Movement of cilia causes food laden water to enter gullet. Example हो गया पैरामीशियम। आपको बताए थे कि अभी बताएंगे इसको, पैरामीशियम का स्ट्रक्चर जो होता है, ठीक है, ये पैरामीशियम है, यहीं पर गलेट है, ये एक स्ट्रक्चर गलेट है जिसको कि गलेट कहते हैं। ये जब पानी को लेता है ना, तो साथ साथ में पानी के साथ साथ खाना, घास पात जो भी इसको खाना है अंदर जाता है, और ये एक टोरिजन इफेक्ट देता है। और फिर से ऐसा, और जब ये खोलेगी तो फिर से बाहर, ठीक है। आपको पेन बदल के दिखाता हूँ। ये तो निकलने का सिस्टम हो गया, निकल रहा है, और ऐसे इसको बाहर फेंकने का, यही है पैरामीशियम का फूडिंग। आपको एक सीलिया इस पर बना देता हूँ, फूडिंग सिस्टम है जो अपने गलेट को खोलकर किसी खाना को कैप्चर करता है। SPOROZOANS, SPOROZOANS एक छोटा सा ग्रुप है इसका। They have spore like infection stage in their cycle, spore like structure है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल इसका प्लाज्मोडियम वाइवैक्स जो मलेरिया है पैरासाइट करता है। आप इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं SPOROZOANS का। स्ट्रक्चर टिपिकल स्ट्रक्चर है, जैसे कि माइक्रोनोम्स, सब पेडिकुलर, ये स्ट्रक्चर है जो ट्वेल्थ बेस का तो नहीं है, लेकिन आपको मैं दे दिया हूँ क्योंकि आप आगे भी पढ़िएगा तो आपको अच्छा लगेगा। Corrinoid, polar ring, rhoptry, dense granules, nucleus, nucleolus, mitochondria, यही सब इसमें आपको पाया जाएगा। जो एक नॉर्मल यूकैरियोटिक सेल में पाया जाएगा वही प्रोटिस्टा सेल में ही पाया जाएगा, क्योंकि एक दूसरे को बराबर है। आपको बताए थे कि प्रोटिस्टा में यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर सेल प्रेजेंट होते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू वेरी मच, और आप लोगों के प्यार के लिए भी थैंक यू वेरी मच। ऐसा ही आप मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहिए, और हो सकता है कि इसमें मैं केमिस्ट्री क्लास भी आपके लिए चालू कर दूं, खासकर ट्वेल्थ एलेवेंथ के लिए। और कोई भी डाउट हो तो आप मेरे अकाउंट पर जाकर आप पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं, और नहीं तो मेरे ईमेल पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। और देखिए थैंक यू का स्पेलिंग इसमें अलग अलग है, थैंक्स है, अंग्रेजी है, चाइनीज मतलब मैंड्रिन में भी लिखा हुआ है, डेंके, ग्रेसियस, मर्सी। तो चलिए आ, वीडियो को देखने के लिए very very thank you much, और आगे क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.